इजरायली सेना का झूठ बेनकाब। मेरे दोस्तों, एक बहुत बड़ी breaking news आपको बताने जा रहा हूं। इजरायली सेना ने जो चार पांच दिन से एक झूठ फैला रखा है, झूठी कहानियां गढ़ रखी हैं कि alshifahospital में हमास का अड्डा है, alshifahospital के नीचे हमास ने अपनी सुरंगें बना रखी हैं। और इसके चलते हुए मैंने आपको सुबह ही बताया था कि इसराइल की सेना चार दिन से हॉस्पिटल को घेरे हुए है। उसके अंदर तकरीबन ढाई हज़ार मरीज हैं, जिसमें से छोटे-छोटे बच्चे भी हैं। ना किसी को बाहर आने दे रही है इसराइल की सेना, ना ही हॉस्पिटल के अंदर जाने दे रही थी किसी को। कोई हॉस्पिटल से बाहर आ रहा था तो उसको गोली मार रही थी। आज सुबह ही अमेरिका ने जब क्लीन चिट दी, अमेरिका ने भी कहा कि हाँ, alshifahospital के नीचे हमास के अड्डे हैं। उसके बाद इजरायली सेना हॉस्पिटल के अंदर घुस जाती है। हॉस्पिटल के अंदर घुसने के बाद इजराइल की सेना ने क्या कुछ किया है वो आपको बताऊंगा। और अब इजराइल की सेना वहां से भाग खड़ी हुई है। धीरे धीरे करके इजराइल की सेना ने हॉस्पिटल से खिसकना शुरू कर दिया है। दरअसल पूरा मामला यह है कि इजराइल की सेना जब सुबह हॉस्पिटल के अंदर घुसी, जानकारी इजराइल की सेना की तरफ से दी गई थी कि हमारी सेना हॉस्पिटल में घुस गई है। हॉस्पिटल में घुसने के बाद जो रिसेप्शन पे स्पीकर होता है, उस स्पीकर से ऐलान किया कि चौदह से लेकर चालीस साल तक के जितने भी मर्द हैं वो एक जगह पर आ जाएं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐलान करने से पहले इसराइल की सेना ने हॉस्पिटल में जाकर हवाई फायरिंग भी की, जिस वजह से लोग डर गए। स्पीकर में ऐलान किया चौदह से चालीस साल के मर्द यहां पर आ जाएं। सारे लोग वहां पर आ गए। इसराइल की सेना ने एक स्कैनर भी वहां पर लगाया था। उस स्कैनर से होते हुए चौदह से चालीस साल के जो वहां पर मर्द थे वो वहां से आए, स्कैनर से गुजरते हुए। उसके बाद इसराइल की सेना ने सभी की तलाशी ली और एक एक करके फिर हॉस्पिटल से बाहर निकाला। gaza स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस बात की जानकारी दी कि जिन टैंकों ने चार दिन से हॉस्पिटल को घेर रखा था, छह टैंक हॉस्पिटल के परिसर में घुस जाते हैं, जिसके साथ इसराइल के सौ कमांडर भी थे। तो इन कमांडरों ने अंदर घुसकर हवाई फायरिंग की, सबकी इस तरह से तलाशी ली, लेकिन अभी तक कोई भी सुराग हमास का हॉस्पिटल में नहीं मिला है। gaza स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह भी जानकारी दी कि ये जो सौ कमांडर हॉस्पिटल में घुसे थे इसराइल की सेना के, ये इमरजेंसी डिपार्टमेंट में घुस गए और स्मोक बम्प भी वहां पर फेंके, जिससे धुआं धुआं सब में हो जाता है। इस वजह से वहां पर जो मरीज थे, जो शरण लिए हुए लोग थे, उनको सांस लेने में भी परेशानी हो रही थी। मेरे दोस्तों, जुल्म की जो हदें होती हैं ना, उन सारी हदों को इसराइल की सेना ने पार कर दिया, लेकिन हाथ कुछ नहीं लगा है। अभी तक एक भी सुराग हॉस्पिटल के अंदर या हॉस्पिटल के नीचे हमास का इसराइल की सेना को नहीं लगा है। जो सौ कमांडर हॉस्पिटल के अंदर घुसे थे वो धीरे-धीरे करके अब निकल रहे हैं। सबूत के तौर पर खबर आपकी स्क्रीन पर है। gaza की सरकारी मीडिया के कार्यालय की तरफ से इस बात की जानकारी दी गई है कि इसराइल की सेना की तरफ से जनता के बीच फैलाए हुए झूठ और झूठी कहानियों को साबित करने में इसराइल की सेना पूरी तरह से नाकाम रही है और जल्द ही इसराइल की सेना अल-शिफा अस्पताल को छोड़कर भाग जाएगी। दोस्तों, alshifahospital उन्नीस सौ छियालीस में बना था और उस वक्त gaza के अंदर हमास का वजूद भी नहीं था।
हमास नाम की कोई चीज gaza के अंदर उस वक्त नहीं थी, तो फिर हमास का हेडक्वार्टर, हमास की सुरंगें alshifahospital के नीचे कैसे हो सकती हैं? कोई छोटा मोटा हॉस्पिटल तो है नहीं कि साइड से खोद कर सुरंग बना ली, बहुत बड़ा हॉस्पिटल है alshifahospital. फिलहाल यहां से एक बात साबित होती है कि इजराइल की सेना किस तरह से झूठ फैलाकर वहां की हर एक ऐतिहासिक इमारत को खत्म करना चाहती है, और इस झूठ में, झूठी कहानियों में साथ कोई दे रहा है तो वो है अमेरिका। सुबह ही मैंने आपको बताया था, व्हाइट हाउस ने कहा कि इजराइल ये जो सेना की कार्रवाई हॉस्पिटल में घुसकर कर रहा है ना, ये बिल्कुल सही है। तो इस कत्लेआम को अमेरिका जैसा देश सही साबित करने पर तुला हुआ है। वहीं वॉशिंगटन के अंदर हजारों नहीं लाखों की भीड़ इकट्ठी हुई है, लेकिन उस भीड़ को हमारे देश का मीडिया और यूरोपीय मीडिया ये बता रहा है कि ये इजराइल के सपोर्ट में उतरे हैं। मेरे दोस्तों, इजराइल के सपोर्ट में नहीं उतरे हैं, हमास के खिलाफ भले ही ये भीड़ थी लेकिन इजराइल के भी खिलाफ थी। ये जो भीड़ वॉशिंगटन के अंदर उतरी थी, इसका साफ साफ कहना था कि इजराइल को जल्द से जल्द अपने बंधकों को छुड़ाना चाहिए और तुरंत इजराइल को सीज फायर का ऐलान करना चाहिए। लेकिन हमारा मीडिया और यूरोपीय मीडिया ये दिखा रहा है कि हमास के खिलाफ, फिलिस्तीनियों के खिलाफ और इजराइल के सपोर्ट में लाखों लोग वॉशिंगटन के अंदर उतरे हैं। मेरे दोस्तों, अमेरिका के अंदर जितने भी प्रदर्शन हो रहे हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ इजराइल के और बाइडन के खिलाफ हो रहे हैं और सारे के सारे फिलिस्तीन के सपोर्ट में हो रहे हैं, क्योंकि दुनिया का हर इंसान जानता है कि इस वक्त इजराइल जो कुछ कर रहा है वो बिल्कुल ही गलत है। फिलहाल इस breaking news में इतना ही, मिलते हैं कुछ और खबरों के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।